नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे साइंस का ही एक टॉपिक है, विद्युत। आप सभी ने देखा होगा विद्युत है, इससे संबंधित एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन ज़रूर आते हैं। और आज ये क्लास है ये कम्प्लीटली एनसीईआरटी बेस पे रहेगी। आप देख ही रहे हैं पूरा ये एनसीईआरटी का चैप्टर रहेगा, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना ताकि एग्जाम में आने वाले एक या दो क्वेश्चन आपके बिल्कुल ना छूटे। और यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो वो भी आपको मैं इसी वीडियो में बताऊंगा कि पीडीएफ आपको कहां से मिलेगी। इसके लिए आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक विद्युत। तो सबसे पहले इसमें बताया गया विद्युत में क्या होता है, आवेश। आवेश क्या होता है? आवेश परमाणु का एक मूल कण होता है, यह धनात्मक भी हो सकता है और ऋणात्मक भी। समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और असमान होते हैं वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। ये सीधे एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये चीज़ें ज़रूर नोट करें। समान आवेश है वो एक दूसरे को प्रतिकर्षित और जो असमान है वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। कूलाम है वो आवेश का एसआई मात्रक होता है। अब कूलाम की वैल्यू पूछी जाए तो कूलाम आवेश है वो छः गुणा दस की पावर अठारह इलेक्ट्रॉनों पर उपस्थित आवेश रहता है। और यदि एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश की बात करें तो एक दशमलव छः गुणा में दस की पावर माइनस उन्नीस ऋणात्मक आवेश रहता है। यदि इसके फॉर्मूले की बात करें तो वो होता है Q is equal to N E, जिसमें Q क्या होता है, Q होता है कुल आवेश और N होता है इलेक्ट्रॉनों की संख्या और E होता है एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश। Q होता है कुल आवेश, N इलेक्ट्रॉनों की संख्या और E होता है एक इलेक्ट्रॉन पर कुल आवेश। अब देख लेते हैं विद्युत धारा। विद्युत धारा क्या होती है? आवेश के प्रवाहित होने की दर को विद्युत धारा कहते हैं, यानी कि आवेश बटा समय इसका फॉर्मूला होता है, आवेश बटा समय, यानी कि आवेश के प्रवाहित होने की दर को विद्युत धारा कहते हैं। I is equal to Q by T. Q होता है इसमें आवेश और T होता है समय, यानी कि टाइम। और धारा का जो एसआई मात्रक है वो क्या होता है, एम्पियर, और इसको हम ए से डिनोट करते हैं। यदि वैल्यू निकालने की बात आए तो एक एम्पियर किसके बराबर होता है, एक कूलाम बटा में एक सेकंड। वही हो गया आवेश बटा में समय। आवेश क्या होता है, एक कूलाम होता है, समय होता है एक सेकंड। यदि एक मिली एम्पियर की बात करें तो वो होता है दस की पावर माइनस तीन एम्पियर के, और यदि एक माइक्रो एम्पियर की बात करें तो दस की पावर माइनस छः एम्पियर।
अब देख लेते हैं कि विद्युत धारा है उसको एमीटर द्वारा कैसे मापा जाता है। तो एमीटर का सिंबल होता है ये होता है, आप नोट करें, जो सर्कल होता है उसके अंदर ए एक साइड पॉजिटिव होता है और एक साइड नेगेटिव नेगेटिव होता है। यह भी आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाता है, तो याद रखें। एमीटर का प्रतिरोध होता है वो कम होता है तथा हमेशा श्रेणी क्रम में जुड़ा होता है। जो एमीटर है उसका जो रेजिस्टेंस होता है वो कम होता है और हमेशा ये सीरीज में जुड़ा होता है। ये चीज़ें आप ध्यान रखें। विद्युत धारा की दिशा इलेक्ट्रॉन के प्रवाहित होने की दिशा के विपरीत मानी जाती है, क्योंकि जिस समय विद्युत की परिघटना का स्रोत प्रथम प्रक्षेपण किया गया था तो इलेक्ट्रॉनों के बारे में कोई जानकारी नहीं थी, अतः विद्युत धारा को धनावेशों का प्रवाह माना गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं विभवांतर यानी कि वोल्टेज। एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने में किया गया कार्य क्या कहलाता है? वोल्टेज कहलाता है। यदि फॉर्मूला की बात करें तो क्या होता है? डब्ल्यू बाई थीटा, और इसका जो एसआई मात्रक है वो होता है वोल्ट। एक वोल्ट क्या होता है? जब एक कूलाम आवेश को लाने के लिए एक जूल का कार्य होता है तो विभवांतर एक वोल्ट कहलाता है, यानी कि V is equal to J C minus one, यानी कि V is equal to क्या होता है? जूल बाई कूलाम। यानी कि जूल किसका एसआई मात्रक होता है? कार्य का होता है, और कूलाम किसका है? अभी हमने पढ़ा था। नेक्स्ट है वोल्ट मीटर। वोल्ट मीटर क्या है? विभवांतर को मापने की युक्ति, इसका प्रतिरोध ज़्यादा होता है तथा हमेशा पार्श्व क्रम में जुड़ा होता है। तो वोल्ट मीटर का सिंबल है वो क्या होता है आप देख लीजिए। जो एमीटर होता है उसमें सर्कल के बीच में ए होता है, वोल्ट मीटर में वी होता है। सेल, यह एक सरल युक्ति है जो विभवांतर को बनाए रखती है और विद्युत धारा हमेशा उच्च विभवांतर से निम्न विभवांतर की तरफ प्रवाहित होता है। ये आप देख सकते हैं ब्लॉक डायग्राम बनाया गया है, जो विद्युत धारा, एम्पियर, एमीटर और ये सब चीज़ें दी गई है, तो आप इसको ज़रूर देखें, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप। नेक्स्ट है विद्युत परिपथ में सामान्य उपयोग होने वाले कुछ अवयवों के सिंबल, यानी कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट सिंबल है जो कि विद्युत धारा में यूज होते हैं और आपके एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं विद्युत सेल। तो विद्युत सेल का सिंबल ये होता है। यदि सेल को हम जोड़ लेते हैं तो वो क्या होता है, वो बैटरी बन जाती है। तो जो बैटरी का सिंबल है वो दूसरे नंबर पे बैटरी का सिंबल हो जाएगा। तीसरे नंबर पे क्या है, खुली प्लग कुंजी यानी कि स्विच। ओपन स्विच की बात करें तो ये होगा, और क्लोज स्विच है बंद स्विच तो वो ये होगा। तार की बात करें तो तार संधि ये रहेगी।
और यदि तार क्रॉसिंग की बात करें तो ये सिंबल रहेगा। विद्युत बल्ब का सिंबल ये होता है, रेजिस्टेंस का यानी कि प्रतिरोध का सिंबल ये रहता है। इसके बाद आप एम्पियर और वोल्टमीटर का पढ़ ही चुके हैं, तो ये चीज़ें हैं। इसके बाद आप देख लेते हैं ओम का नियम। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। किसी विद्युत परिपथ में धातु के तार के दो सिरों के बीच विभवांतर उसमें प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के समानुपाती होता है, परंतु तार का तापमान है वह समान रहना चाहिए। यानी कि V गुणा में R यानी कि वोल्टेज गुणा में रेजिस्टेंस क्या कहलाता है, ओम का नियम होता है। यदि वोल्टेज की वैल्यू निकालनी हो तो क्या होगा, I into में R, करंट इंटू रेजिस्टेंस। इसी तरह यदि हमें I निकालना हो तो कैसे निकलेगा, हमने V is equal to I R लिखा है, तो यदि करंट को निकालना है तो हम R को इधर ले आएंगे, R नीचे आ जाएगा तो ये हमारा I आ जाएगा। यानी कि जो करंट का फॉर्मूला, I का फॉर्मूला वो हो जाएगा V by R। इसी तरह से यदि R की बात करें तो हम I को इधर ले आएंगे, R को उधर ले जाएंगे, तो V by I हमारा रेजिस्टेंस का फॉर्मूला आ जाएगा। यानी कि ओम नियम के अकॉर्डिंग रेजिस्टेंस क्या होता है, वोल्टेज बाय करंट। अब देख लेते हैं हम रेजिस्टेंस क्या होता है, यानी कि प्रतिरोध। यह एक चालक का वह गुण है जिसके कारण वह प्रवाहित होने वाली धारा का विरोध करता है। यानी कि जो करंट होता है, करंट का यदि रजिस्ट करे, यानी कि करंट का प्रतिरोध विरोध करे, तो वो क्या कहलाता है, प्रतिरोध कहलाता है। इसका ऐसा ही मात्रक है वो ओम होता है, इसको हम ऐसे डिनोट करते हैं। और एक ओम किसके बराबर होता है, एक वोल्ट बटे में एक एम्पियर। वही हमने अभी रेजिस्टेंस का फॉर्मूला पढ़ा था, एक वोल्ट है वो एक एक ओम है वो एक वोल्ट बटा में एक एम्पियर यानी कि V by I के बराबर होता है। जब परिपथ में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही हो तथा विभवांतर एक वोल्ट का हो तो प्रतिरोध एक ओम कहलाता है। धारा नियंत्रक, परिपथ में प्रतिरोध को प्रवाहित करने के लिए जिस युक्ति का प्रयोग किया जाता है उसे धारा नियंत्रक कहा जाता है। वे कारक जिन पे एक चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है, तो चालक की लंबाई के समानुपाती होती है, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, तापमान के समानुपाती होता है और पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। नेक्स्ट देख लेते हैं विद्युत प्रतिरोधकता। एक मीटर भुजा वाले घन के विपरीत पलकों में से धारा गुजरने पर जो प्रतिरोध उत्पन्न होता है उसे प्रतिरोधकता कहते हैं।
अब देख लेते हैं एसआई मात्रक ओम मीटर। ओम मीटर को हम इस सिंबल से डिनोट करते हैं। प्रतिरोधकता चालक की लंबाई व अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के साथ ही नहीं बदलती, परंतु तापमान के साथ परिवर्तित होती है। धातुओं और मिश्र धातुओं का प्रतिरोधकता परिसर है वो कितना होता है? दस की पावर माइनस आठ माइनस दस की पावर माइनस छः ओम मीटर। मिश्र धातुओं की प्रतिरोधकता उनकी अवयवी धातुओं के अपेक्षाकृत अधिक होती है और मिश्र धातुओं का उस तापमान, जो मिश्र धातुओं का उस तापमान पर है शीघ्र ही उपचयन यानी कि दहन नहीं होता, अतः इनका उपयोग तापन युक्तियों में किया जाता है। तांबा व एल्युमिनियम का उपयोग विद्युत संचरण के लिए किया जाता है क्योंकि उनकी प्रतिरोधकता कम होती है। अब दिखाया गया है कि जो प्रतिरोधकता है यानी कि रेजिस्टेंस है उनको सीरीज में कैसे जोड़ते हैं, यानी कि श्रेणी क्रम में कैसे जोड़ा जाता है, आप ये देख सकते हैं। इसके बारे में पूरा कंप्लीट फॉर्मूला भी दे रखा है। आप इसमें मेन चीज़ ये याद रखें, जो सीरीज का फॉर्मूला वो क्या है, ये है R S is equal to R one plus R two plus R three. Main चीज़ याद रखने की आपके लिए यही इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यदि समांतर में बात करें, पैरेलल में बात करें, तो उसका जो डायग्राम है वो आप देख सकते हैं, सर्किट डायग्राम है वो ये है। और फॉर्मूला की बात करें तो आप ये नोट कीजिए, one by R is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three. आपके एग्जाम में इतना ही पूछा जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं। नेक्स्ट है श्रेणीक्रम संयोजन की तुलना में पार्श्वक्रम संयोजन के लाभ। श्रेणीक्रम संयोजन में जब एक अवयव खराब हो जाता है तो परिपथ टूट जाता है तथा कोई भी अवयव काम नहीं करता। यानी कि जो सीरीज में होते हैं उसमें यदि एक भी, जैसे आपने दस बल्ब या पाँच बल्ब लगा रखे हैं वो सीरीज में है, यदि उनमें से एक बल्ब फ्यूज हो जाता है तो पूरे पूरे उसके बाद में जो आगे के बल्ब है वो सारे के सारे बल्ब है वो बंद हो जाएंगे। तो ये एक नुकसान होता है। यदि ये पैरेलल में होंगे, समांतर में होंगे, तो उसमें से यदि बीच में से कोई बल्ब है वो ख़राब हो जाता है तो बाकी के बल्ब वो जलते रहेंगे। इसमें यही बताया गया। दूसरे नंबर पे क्या है, अलग अलग अवयवों अलग अलग धारा की जरूरत होती है। यह गुण श्रेणी क्रम में उपयुक्त नहीं होता क्योंकि श्रेणी क्रम में धारा एक जैसी होती है। इसमें क्या बताया गया है, जैसे आपने दस बल्ब लगा रखे हैं, यदि वो सीरीज में है तो उसमें क्या होगा, शुरू में मान लो आपने दस एम्पियर करंट दिया तो वो पहले पे दस रहेगा, करते करते लास्ट तक आपका बिल्कुल कम हो जाएगा, यानी कि बिल्कुल सेम नहीं जाएगा। यदि ये पैरेलल में होंगे तो सबको बराबर करंट मिलेगा। तीसरे नंबर पर बताया हुआ है कि पार्श्व क्रम संयोजन में प्रतिरोधक प्रतिरोध है वो कम होता है, यानी कि जो पैरेलल है उसमें रेजिस्टेंस होता है वो कम होता है। सीरीज में यदि बात करें रेजिस्टेंस की तो रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है।
नेक्स्ट बताया है विद्युत धारा का तापीय प्रभाव। यदि एक विद्युत परिपथ विशुद्ध रूप से प्रतिरोधक है तो स्रोत की ऊर्जा पूर्ण रूप से ऊष्मा के रूप में अक्षय होती है। इसे विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। तो ऊर्जा क्या होती है? शक्ति गुणा में समय, यानी कि H is equal to P into T. Next देख लेते हैं पावर का फॉर्मूला, यानी कि शक्ति का फॉर्मूला क्या होगा? P is equal to I square R, यानी कि यदि हमें करंट दे रखा हो तो हम क्या करेंगे? P is equal to I square और आर। आई होता है करंट और आर होता है रेजिस्टेंस, और हमें वोल्टेज दे रखी हो तो वो क्या होगा? We square by are. इसमें वी होता है वोल्टेज और आर होता है रेजिस्टेंस। शक्ति का जो एसआई मात्रक है वो वाट होता है, और एक वाट है वो एक वोल्ट गुणा में एक एम्पियर के बराबर होता है। और ऊर्जा का व्यवहारिक मात्रक है वो किलोवाट होता है। एक किलोवाट किसके बराबर होता है? थ्री इंटू सिक्स इंटू में sorry three point six into ten की पावर सिक्स जूल होता है, यानी कि तीन दशमलव छः गुणा में दस की पावर छः जूल के बराबर होता है। और एक किलोवाट है वो विद्युत की एक यूनिट मानी जाती है। तो आप समझ गए होंगे जो एक यूनिट हमारे घर में जो बिजली का बिल आता है, एक यूनिट वो किसके बराबर होती है? वो एक किलो वाट पर आवर के बराबर होती है। तो चलिए देख लेते हैं कुछ क्वेश्चन। जो ऑप्शन टाइप है, पहला क्वेश्चन क्या है? विद्युत आवेश के प्रवाह को क्या कहते हैं? तो विद्युत आवेश के प्रवाह को हम विद्युत धारा कहते हैं। आप इन क्वेश्चनों के आंसर है वो कमेंट बॉक्स में टाइप जरूर करें ताकि आपको पता चले कि ये चैप्टर आपको कैसा समझ में आया है। दूसरे नंबर पे है, विद्युत विभव को मापने के लिए किस युक्ति का उपयोग किया जाता है? तो विद्युत विभव को मापने के लिए गैल्वेनोमीटर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है? तो जो विद्युत धारा का एसआई मात्रक है वो है ऑप्शन नंबर ख, एम्पियर। जब एकांक इकाई विद्युत आवेश परिपथ में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक चलता है तो कोई कार्य जूल होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? यानी कि जो एक इकाई विद्युत आवेश के परिपथ में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक चलता है तो उसे हम विभवांतर कहते हैं। नेक्स्ट है, चालक के पदार्थ द्वारा विद्युत धारा के सुगम प्रवाह के लिए जो बाधा उत्पन्न होती है उसे हम क्या कहते हैं?
उसे हम प्रतिरोध कहते हैं। नेक्स्ट है, चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है। तो जो चालक का प्रतिरोध है वो किस पे निर्भर करता है? वो करता है चालक की लंबाई पे। सातवां क्वेश्चन है, रियोस्टेट का मूल कार्य क्या होता है? तो रियोस्टेट का मूल कार्य है विद्युत धारा को, विद्युत धारा की मात्रा को घटाना। नेक्स्ट आठवां है, ओम के नियम को सिद्ध करने के लिए मुख्य बिंदु क्या है? तो ओम के नियम के लिए एमीटर तथा वोल्टमीटर श्रेणी क्रम में जुड़े होने चाहिए। इसमें से क्या ऑप्शन है वो सही रहेगा। नेक्स्ट है, फ्यूज किस तार से जुड़ा होता है? तो जो फ्यूज होता है वो होता है भू संपर्क तार से जुड़ा होता है, यानी कि अर्थिंग दी जाती है तो वो भू संपर्क तार से जुड़ा होता है। तो दोस्तों आज हमने पढ़ा है ncert science का चैप्टर जिसका नाम था विद्युत। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके एचएससी में इस चैप्टर में से इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। धन्यवाद।